हलो बच्चों टोड़ी वेयर molt प्लुति स्टार्ट गांप्टेंस एफेक्ट अनлегर फिनॉमना विश पूसे प्रूव्स i rush निचल औफ लाइट तो गांप्टेंस मेट का होता है ये देखा जाए तो बच्चों गांप्टेंस मेट क्या होता है को इस ट्राइक करती है तो हमें देखते हैं कि जब यह photon energy हमारी जो आ रही है यानि कोई electromagnetic wave अगर आ रही है वो किसी free electron को strike करती है तो हमें observe होता है कि वह electron बहार निकल के आ जाता है और हमें wave यहां मिलती है और इस wave की wavelength हमें बड़ी भी मैसूस होती है ठीक that was observed by Compton this increase in wavelength simply represent के हमें मालूम energy का formula बच्चों क्या होता है sc by lambda तो अगर wavelength बढ़ जाती है lambda dash अगर बढ़ गया तो इसका क्या मतलब हुआ इसका मतलब हुआ कि energy हमारी wavelength जब energy की inversely है तो अगर wavelength बढ़ गई तो energy हमारी क्या होगी बच्चों कम हो गई है this decrease energy simply represents transfer of energy by collision from one particle to other तो एक particle तो हमारा defined है कौन इलेक्ट्रॉन और दूसरा तो एक पार्टिकल तो हमालूम है इलेक्ट्रॉन दूसरा ये वेव इस बिहेविंग एज़ा पार्टिकल वेन इट कोलाइट्स विद द इलेक्ट्रॉन इस शोस एंड प्रूव्स दा पार्टिकल नेचर आफ वेव ठीक है ठीक है बच्चों तो इस एंड इस एंगिल कहते हैं कि स्केक्ट्रिं। एंगिल हो गया है इस पे एंग्ल पे जो जी खा रहा गE Comptance shift this change is called as Comptance shift clear now Comptance effect भी हमें यह शो करता है कि this is the proof of particle nature of light लेकिन this proof is not a sure proof इसको ध्यान रखेंगे it is not a sure proof क्योंकि sometime ऐसा होता है कि photo energy जब टकराती है किसी भी metal पे तो कोई electron commission नहीं होता है जो electron निकल दा है इसको हम बोलते है नॉक आउट या liberated electron तो कभी कभी ऐसा होता है कि photo energy जब टकराती है तो कोई change इसकी वेलों में observe नहीं होता तो हम यह नहीं कह सकते कि energy का transfer हुआ तो याद रखना बच्चों Comptance shift is not a sure proof of particle nature of light Comptance shift आपके competition के लिए बहुत ज़्यादा important नहीं है एक यह formula एक यह बात कि it is not a sure proof यह दो बाते आपको याद रखना है और यह याद रखना है कि Comptance effect क्या प्रूव कर रहा है particle nature of a wave और electromagnetic wave ठीक last में तीन बात नहीं याद रखें बच्चों कि photo electric effect के लिए जो हमें अब आता बच्चों हमारा another important topic particle as a wave या इसे कम कहते हैं matter wave particle as a wave या matter wave और this is also called as de-brogly wave तो बच्चों याद रखनो photo electric effect तो बच्चों particle as a wave और matter wave या de-brogly wave कहते हैं this is important not only कि यह de-brogly बहुत important अकेला de-brogly और photo electric effect के combined questions exam में आये हुए हैं और हम इसको पहले theory के form में पढ़ेंगे कि what is de-brogly wave और फिर हम इसके questions देखेंगे और मैं इसको बारहर बोला हूँ कि it is very important and you can expect one question और two questions from this तो यह हम लोग करा होगा अगला topic next video में until then आप इसको revise करें थोड़ा स्कॉम्टेंसमेट देख लें और यह मैं आपको next video में पोस्ट करूँगा de-brogly wavelength तब तक के लिए it's KD Singh signing off thank you